नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे H Acharya jagendra Mishra में। आटा गूंदते समय सिर्फ एक चीज़ मिला दें, करोड़पति बन जाओगे। दोस्तों, जीवन में धन की चाहत किसे नहीं होती, भला कौन नहीं चाहता कि उनके पास धन ना हो। हर कोई व्यक्ति यही चाहता है कि उसके पास खूब पैसा, खूब धन हो, लेकिन उनके किचन में छुपा है करोड़पति होने का राज, और वो खुद नहीं जानते कि इन छोटी-छोटी चीज़ों से आप माता लक्ष्मी जी को अपने घर में आमंत्रित कर सकते हैं। माता लक्ष्मी जी धन धन से आपके घर में कोई कमी नहीं छोड़ेगी। आइए जान लेते हैं करोड़पति बनने के कुछ उपाय। रोटियां आमतौर पर सभी के घरों में बनाई जाती है और रोटियां बनाने के लिए गेहूं का आटा या फिर कोई भी आटा गूंदते हो आप, तो उसे कुछ ऐसी चीज़ मिला दें उसमें, जैसे कि आप सुबह, दोपहर या शाम कभी भी आटा को गूंदते होंगे। रोटियां बनाने के लिए आटा गूंदा जाता है और इस आटे को गूंदने के पीछे आप बन सकते हैं करोड़पति। इस आटे को गूंदने में करोड़पति बनने के तमाम ट्रिक छिपे हैं, जिन्हें टोटके कहा जाता है, उपाय कहा जाता है, जिनके कारण जीवन में धन आसानी से आपको मिल सकता है। आइए आपको बताते हैं आटे, आटा तो आप गेहूं का भी लेते होंगे या फिर जैसे कि आटे का गेहूं गूंदते होंगे। बहुत से लोग जौ का आटा भी गूंदते हैं, जौ का भी आटा होता है, गेहूं का भी आटा होता है। कोई भी आटा आप जब गूंदते होंगे, और कई लोग ज्वार के, जिसको आप ज्वार कहते हैं, कहीं-कहीं जौ भी कहते हैं, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग अनाज का आटा खाया जाता है, गेहूं का खाया जाता है। तो हमारे भारत में गेहूं को कनक यानी कि सोना कहा जाता है। इसके अंदर बहुत सारे देवी गुण भी छिपे हुए हैं। अगर इनमें आप एक विशेष वस्तु मिला दें तो इससे बनने वाली रोटी तो खास हो ही जाती है। जब आप इस रोटी के आटे में यानी कि गैस पर या फिर चूल्हे पर इसे पकाएंगे तो इसकी जो खुशबू, खुशबू उठेगी वो सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करेगी और अपने तरफ माता लक्ष्मी को आकर्षित करेगी। माँ लक्ष्मी जी आपके घर के आंगन में आना पसंद करेंगी। आप जब भी अपने घर में आटा गूंदें तो उसमें एक चुटकी हल्दी जरूर डाल दें। जी हाँ दोस्तों, एक चुटकी हल्दी जरूर मिला दें और नमक भी थोड़ा सा आप उसमें डाल दें। हल्दी माता लक्ष्मी जी का प्रतीक मानी जाती है और उस आटे में आप एक चम्मच दूध भी जरूर डालें। उस आटे को गूंदते समय आप उसमें अपनी उंगलियों की छाप जरूर छोड़ दें। माता लक्ष्मी जी का प्रतीक मानी जाती है ये उंगलियों के छाप। और आप आटे में अपने घर में गूंदते हैं तो उसमें एक चुटकी हल्दी जरूर डाल दें। साथ ही घर में इससे स्वास्थ्य संबंधी सभी परेशानियां ठीक हो जाती है, कोई भी अस्वस्थ नहीं रहता। साथ ही आटा गूंदते समय आप एक चम्मच दूध भी आप आटे पे जरूर डाल दें। एक चम्मच दूध मिला दें आटे पे तो इससे भी घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास रहता है। घर में धन धान्य से परिपूर्ण रहते हैं। आपके जीवन में सभी परेशानियां समाप्त हो जाएगी।
आपके पति के जेब में हमेशा पैसा भरा रहेगा। आपके घर में बरकत होना चालू हो जाएगी। आपके व्यापार, व्यवसाय और नौकरी में बरकत होने लग जाएगी। दोस्तों, आपको आटे में एक चम्मच दूध मिला देना है, या फिर आप चाहें तो एक चुटकी हल्दी मिला दें, या फिर आप चाहें तो थोड़ा सा नमक मिलाकर आटा को गूंदें। यानी आटा गूंदते समय आपको एक चम्मच दूध या एक चुटकी हल्दी या फिर एक चम्मच नमक मिला दें तो इससे घर में बरकत होती है, व्यापार तेज़ी से चलता है, नौकरी व्यापार में उपलब्धियाँ प्राप्त होती है। तो दोस्तों, इस उपाय को जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा और एक लाइक तो बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।